हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं super commando ध्रुव का अगला कॉमिक्स विशेषांक sheetan. संजय गुप्ता पेश करते हैं sheetan. sheetan, चाहे कितना झटपटा ले ध्रुव, लेकिन आज हम तुझे भी sheetan बनाकर ही रहेंगे। राजनगर, समय रात साढ़े ग्यारह, स्थान सुनसान सड़क, और उस सड़क पर उस तरफ बढ़ती हुई एक अकेली आकृति। अचानक सन्नाटा भंग हो गया। तर, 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 तर। वो रहा हमारा माल लेकर जाने वाला कमीना। जंगल में तो हमको गोली चलाने का मौका ही नहीं मिल पाया था, लेकिन यहाँ हमारे इलाके में ये नहीं बचेगा। तुम सब छूट गए। पिछली बार तुम पर तरस आ गया था, लेकिन इस बार नहीं छोड़ेगा तुमको वनपुत्र। पेड़ पौधों के राजा वनपुत्र के बारे में विस्तार से जानने के लिए पढ़े डॉक्टर वायरस और हत्यारा कौन। ये दोनों कॉमिक्स भी चैनल पर वॉइस मोड में अपलोड हैं। कृपया करके super commando ध्रुव की प्लेलिस्ट चेक करें। देखते ही देखते जमीन फोड़कर निकली जड़ों ने जीप को तो पलटा दिया, लेकिन हथियारों को गुंडों के हाथों से अलग नहीं कर पाया। ओ, लेकिन ये हथियार मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकते। आ, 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 हमको उतारो। अगर हमको पता होता कि तू जादूगर है तो हम तुझसे कभी पंगा नहीं लेते। लेकिन तभी ये ये क्या है? बर्फ। राजनगर में बर्फ गिर रही है कैसे? राजनगर में तो ठंड तक नहीं पड़ती है। जो हो रहा है अच्छा ही हो रहा है, क्योंकि ठंड से जड़ें मर रही हैं और हम आजाद हो रहे हैं। अब हम जंगली को आराम से मार सकते हैं। पौधों बढ़ो बढ़ो। पौधे मूर्छित अवस्था में थे और वनपुत्र को मौत से बचाने वाला कोई नहीं था, सिवाय उस बर्फीले फरिश्ते के। पहले बर्फ और अब बर्फीला फरिश्ता। फरिश्ता नहीं वनपुत्र, मैं ध्रुव हूं। स्टार लाइन से झूलकर यहां आते आते मेरा यह हाल हो गया। लेकिन तुम यहां तक आए कैसे? तुम पर पहली गोली चलते एक चिड़िया ने मुझे तुम्हारा तुम्हारा पता बता एक चिड़िया मुझे तुम्हारा पता बता गई थी, लेकिन मुझे बर्फ गिरने का आभास नहीं था। पहले मैं मोटरसाइकिल से आ रहा था, लेकिन सभी रास्ते बर्फ से ढके हुए। न जाने ये बर्फ कहाँ से आ रही है। खैर, तुम ये बताओ कि तुम राजनगर में क्या करने आए हो? तुमसे ही मिलने आया था ध्रुव। मुझसे? ऐसा क्या मा, ऐसा क्या काम आन पड़ा? इसकी इनकी वजह से मुझे तुम्हारे पास आना पड़ा ध्रुव। ये जंगल में इस बैग को जमीन में दबा रहे थे। मुझको देखते ही मुझ पर गोलियां चलाने की कोशिश की, पर मैंने पहले ही इनको पेड़ों के शिकंजे से जकड़ दिया। बैग को खोलकर देखा तो इसमें ये सिलेंडर भरे हुए थे। सोना रत्न वगैरह होते तो मैं उनको पुलिस के हवाले कर देता, पर इस बारे में मैंने तुम्हारी राय लेना उचित समझा। कहीं ये किसी बड़े षड्यंत्र का कोई हिस्सा तो नहीं है?
ये तो यही गुंडे बता सकते हैं। बताओ, क्या है इन सिलेंडरों में? किस काम में आते हैं ये सिलेंडर? हमको नहीं पता। हम तो बस पैसे लेकर काम करते हैं। ये सिलेंडर हमने महानगर की एक केमिकल फैक्ट्री से चोरी किए थे। एक पंद्रह फुट लंबे और तलवार जैसी दांतों वाले बाघ ने फैक्ट्री पर हमला किया। नागराज ने घटना स्थल पर आकर बाघ को तो मार डाला, पर मौके का फ़ायदा उठाकर हम सिलेंडर ले सिलेंडर ले उड़े। यह सारा प्लान उसी शख्स ने हमको बताया था जिसने हमको यह कॉन्ट्रैक्ट दिया था। उसको ये सिलेंडर हमें दो दिनों के बाद सौंपने थे, इसलिए हम इनको जंगल में दबा रहे थे। क्या तुम भी ज़मीन को कांपता हुआ सा महसूस कर रहे हो वनपुत्र? हाँ ध्रुव, ज़मीन में कंपन हो रहे हैं, वैसे ही जैसे जंगल में हाथियों के झुंड के चलने पर होते हैं। हे वनदेव, तो ये है ज़मीन को कपाने वाला। धम धम। ऐसे जीव तो मैंने पहले कभी नहीं देखा ही नहीं। देखते कैसे वनपुत्र, ये मैमथ है, हाथी का पूर्वज, जो शीत युग के दौरान पृथ्वी पर रहता था और इसकी प्रजाति को लुप्त हुए हज़ारों वर्ष बीत चुके, फिर ये कहाँ से ज़िंदा होकर आ गया? इसके ज़िंदा होने की फ़िक्र करने से पहले अपने ज़िंदा रहने की चिंता करो ध्रुव, वरना इसके पेड़ के तने जैसा मोटा पैर हमारा कचूमर निकाल देगा। यह संयोग या कुछ और है? पहले महानगर में एक अजीबोगरीब बाघ देखा गया और फिर राजनगर में यह विलुप्त मैमथ। मैं शर्त लगाकर कह सकता हूँ कि यह वह बाघ भी किसी विलुप्त प्रजाति का ही प्राणी रहा होगा। हो सकता है कि यह संयोग ही हो ध्रुव। बाघ और मैमथ का देखा जाना तो संयोग हो सकता है, लेकिन शीत युग के प्राणी मैमथ का आना और राजनगर में पहली बार बर्फ़ का गिरना संयोग नहीं हो सकता। ये कोई जानबूझकर कर रहा है और मेरा ख्याल है कि वह इस घटनाक्रम पर नज़र भी रख रहा होगा। उसको सामने लाने का एक ही तरीका है कि उसके काम में बांधा डाल दी जाए, यानी मैमथ को रोक दिया जाए। यह काम मेरी पतली दुबली स्टार लाइन शायद ना कर पाए, लेकिन मैमथ द्वारा तोड़ा गया बिजली का यह तार ज़रूर कर सकता है। ओह गुड, बर्फ़ से सड़कें ढकी होने के कारण पुलिस की गाड़ियाँ तो नहीं आ पाई, लेकिन पुलिस हेलीकॉप्टर ज़रूर आ गया। यह मैमथ को आराम से उड़ा उठाकर चिड़ियाघर में छोड़ सकता है। हेलीकॉप्टर से एक जाल मैमथ पर आ गिरा। अब ये हिल भी नहीं सकेगा और हम इसको उठाकर सुरक्षित स्थान पर छोड़ आएँगे। लेकिन मैमथ ने ना सिर्फ़ बिजली के खंभे को उखाड़ डाला, बल्कि उसको हवा में उछाल भी दिया और खंभा हेलीकॉप्टर के पंखों में जा घुसा। हे भगवान, ये तो बहुत शक्तिशाली है। शुक्र है हेलीकॉप्टर के सवार नरम बर्फ़ में गिरने के कारण बच गए। हेलीकॉप्टर की आग ने जाल को, जाल के तारों को भी जलाकर इतना कमज़ोर कर दिया कि मैमथ उसे तोड़ सके। लेकिन अब ये जा कहाँ रहा है? इसकी चाल से ऐसा लग रहा है कि इसको पता है कि इसे जाना कहाँ है। आओ वनपुत्र, हम इसका पीछा करके इसको रोकने की कोशिश करेंगे। ये फैक्ट्री एरिया में गया है। ये तो एक के बाद एक फैक्ट्री को तोड़ता ही जा रहा है, इसको रोकना होगा। मैं कोशिश करता हूँ ध्रुव, अभी शीत से सारे पेड़ पौधे मूर्छित नहीं हुए हैं, कुछ अभी भी मेरा आदेश मान सकते हैं। लेकिन मैमथ में बहुत शक्ति है ध्रुव, अधमरे पौधे भी इसको रोक नहीं पाएँगे। ये अपने आप उस फैक्ट्री के अंदर जाकर रुक गया है। इसको पकड़ने का यही एक मौका है।
लेकिन इसको पकड़ा कैसे जा सकता है? शीत इसकी असली ताकत है। अगर किसी तरह हम गर्मी पैदा कर सकें तो यह कमज़ोर पड़ जाएगा। यहाँ गर्मी पैदा करने की कोशिश की तो आग लग सकती है और यहाँ पर रखे घातक गैसों के कंटेनर फट सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो गैसें पूरे राजनगर में फैलकर राजनगर को शमशान बना देंगी। कैसी गैसें हैं ये? अत्याधुनिक आविष्कार हैं ये गैसें। इनका प्रयोग कूलिंग के लिए फ्रिजों, एयर कंडीशनर वगैरह में किया जाता है। लेकिन अगर ये इस तरह वातावरण में फैल गई तो कई किस्म की घातक बीमारियाँ फैला सकती हैं। फिर इसको रोकने के लिए दूसरा तरीका काम में लाना पड़ेगा। ध्रुव के गले से गुर्राहट उबली। और सर्दी से ठिठुर रहे गली के कुत्तों को मेहमद को भभड़ने का काम मिल गया। अब कुत्ते मेहमद को व्यस्त रखेंगे वनपुत्र। यहाँ पर भी कुछ कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा कि उन गुंडों के अनुसार महानगर में हुआ था। मेहमद ने सभी को फैक्ट्री के बाहर भगा दिया है। हो सकता है कि यहाँ पर भी उसी तरह से गुंडे लूटपाट करने की कोशिश करें। हमको पूरी फैक्ट्री में घूमकर देखना होगा। ठीक है ध्रुव, शायद ऐसा करने से ही इस मामले की तह तक पहुँच पाए। ओह, ठंड बढ़ती ही जा रही है ध्रुव। खुले खिड़की दरवाजों से आकर बर्फ़ ने फैक्ट्री के फर्श को भी ढक लिया है। यहाँ पर तो कोई नज़र नहीं आ रहा है ध्रुव। वैसे भी ये रजाई में घुसने का मौसम हो रहा है, डकैती डालने का नहीं। छनाक। उस तरफ़ कांच टूटा है, उधर ही घातक गैसों के सिलेंडर रखे हुए हैं। आओ वनपुत्र, मेरा शक सही था, किसी ने सिलेंडरों को बाहर निकाला है और ये ने है वह डकैत। हे वनदेव, इसको तो ठंड लगने का सवाल ही नहीं है। मुझे ठंड नहीं लगती, लेकिन मुझे देखकर लोगों के हाथ पैर ज़रूर ठंडे पड़ जाते हैं। स्नो रोबो लगता है ये मशीन और रुई सी बर्फ़ का शरीर है इसका। यानी षड्यंत्रकारी को पता था कि इस बार मामूली गुंडों से काम नहीं चलेगा, इसलिए उसने इसको भेजा है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता ध्रुव, ये एक है और हम दो, किसी ना किसी तरह से इसे निपट ही लेंगे। हम भी दो हैं। ओह, मेहमद कुत्तों को मारकर इधर ही आ रहा है। ये उस पर हमला करेगा, ये हम पर हमला करेगा और स्नो रोबो को भागने का मौका मिल जाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए वनपुत्र, तुम स्नो रोबो को भागने से रोको, तब तक मैं मेहमद से पीछा छुड़ाने का कोई स्थायी समाधान निकालता हूँ। अगले ही पल ध्रुव को पता चल गया कि मेहमद को रोकना आसान काम नहीं है। तड़ाक! सूंड से सिर टकराया और ध्रुव का दिमाग बेहोशी के अंधेरे में डूबता चला गया। अब उसके सिर और मेहमद के भारी पैर के बीच में कुछ ही फुट का फासला था और उसको बचा सकने वाला एकमात्र व्यक्ति खुद ही मौत से जूझ रहा था। उफ, मेरे पास तो सिर्फ़ पेड़ पौधों को नियंत्रित करने वाली शक्तियाँ हैं और ये शक्तियाँ और वे शक्तियाँ शीत में बेकार हैं। पौधे शीत में निष्क्रिय हो जाते हैं। अब इस दैत्य से कैसे निपटूं? चाहे तेरे पास कोई भी शक्ति हो जंगली, फिर भी तू मुझसे बच नहीं पाएगा। आह, बर्फ़ में ढक दिया है मुझे इस कमबख्त ने, दम घुट रहा है। बर्फ़ ने मेरे हाथ भी जकड़ लिए हैं, एक पैर भी बर्फ़ में जमा हुआ है, वरना मैं मशीनों तक पहुंचकर उनसे टकराकर बर्फ़ को तोड़ने की कोशिश करता। अब करूँ तो क्या करूँ? हा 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 हा, मुझे रोकने चला था। और ध्रुव भी, और ध्रुव के भी करीब थी मौत, ध्रुव के भी बहुत करीब थी, बहुत करीब। उफ, सही समय पर होश आ गया, वरना सिर तरबूज की तरह फट गया होता। अब मैं आह, मैमथ तो मुझे उठाने का मौका ही नहीं, उठने का मौका ही नहीं दे रहा है और उसका, इसका पैर लगातार मुझे कुचलने के लिए ज़मीन से टकराता ही जा रहा है। थम! इसको रोकने का सबसे अच्छा तरीका स्टार ब्लेड है। और इस बार जब मैमथ का पाव ज़मीन से टकराया तो ज़मीन और उसके पैर के बीच में स्टार ब्लेड था। मैमथ चिंगाड़ उठा और ध्रुव को उठने का मौका मिल गया। लेकिन यह तय नहीं हो पाया कि ध्रुव कितनी देर तक अपने पैरों पर खड़ा रह पाएगा। ओह, इसके वार से चारों तरफ़ मशीनी टुकड़े उड़ रहे हैं। इसका मोटे कंबल सा बदन तो इनकी टक्कर झेल जाएगा, पर मेरी तो हड्डियाँ कई टुकड़ों में टूट जाएँगी। यह हाथियों का यह हाथी का पूर्वज है और हाथी के मस्तक में अंकुश को गड़ाकर काबू में किया जाता है। अंकुश का काम तो मैं इसी के द्वारा तोड़े गए मशीनी टुकड़ों से ले सकता हूँ। बस एक बार इसके सिर तक पहुँच जाऊँ। ध्रुव मैमथ के सिर तक पहुँच गया, लेकिन अंकुश घुस, घुसाने से पहले ही उसका शरीर ज़मीन से अटकराया। आह, अब कैसे रोकूं इस दैत्य को? स्टार ब्लेड से बचने के लिए अब इसने अपने पैरों में बर्फ़ के जूते पहन लिए हैं। वनपुत्र मौत को दूर ढकलने की कोशिश कर रहा था। आह, आखिरकार मेरा पैर खुद टूटने से पहले फर्श को तोड़कर मिट्टी तक पहुँच गया है। मैंने अपनी मिट्टी, मुट्ठी में अपने पास रखे बीजों को पहले ही जकड़ रखा था। अब मैं इन बीजों को मिट्टी में डाल दूँगा और वातावरण की ठंड का असर दूर करने के लिए अपने पैर की गर्मी दूँगा उन्हें। इनको वनपुत्र का आदेश पाकर पौधे तेज़ी से बढ़े और वनपुत्र के शरीर पर चढ़ा बर्फ़ का गोला टूट गया। और स्नो रोबो के बढ़ते कदम भी थम गए। अरे ये ये क्या कर, ये क्या हो रहा है? जड़ें मेरे बर्फीले बर्फीले शरीर को छेदती हुई अंदर घुस रही हैं। स्नो रोबो के कुछ कर पाने से पहले ही वह टुकड़ों में बढ़ चुका था। मुझे रोकने चला था। ध्रुव ने भी मेहमत समस्या का हल ढूंढ लिया था। मेहमत की शक्ति शीत के कारण है, लेकिन वास्तव में ये गर्म खून वाला प्राणी है और इसके शरीर के बाल इसकी ठंडक से रक्षा करते हैं। अगर ये बाल नहीं हो तो मेहमत पर भी ठंड का असर होगा और तब इस पर काबू पाना आसान होगा। लेकिन इसके बालों को हटाया कैसे जाए? इसको सैलून में ले जाने के लिए मनाना तो जरा मुश्किल है। और यहाँ पर ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो इसके बालों को जल्दी हटा सके। फिर, ओ यस, मुझे फिर से अपने दोस्तों की मदद लेनी होगी। ऐसे दोस्त जो इसके बालों को उखाड़ भी सकते हैं और जिनको ये कुचल भी नहीं सकता। ची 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 चू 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 चू। ध्रुव की पुकार के जवाब में ठंड की परवाह न करते हुए सैकड़ों चिड़िया आकाश और पेड़ों से नीचे उतर आई और मेहमद के शरीर के बाल किसी गंजे के सिर के बालों की तरह गायब होने लगे। कुछ ही देर में मेहमद के शरीर और ठंड के बीच में कोई रोक नहीं थी और सही जगह पर किया गया एक ही जोरदार वार। कमज़ोर मेहमद को ठंडी ज़मीन पर लुढ़का देने के लिए काफ़ी था। हमने दोनों मुसीबतों को खत्म कर दिया ध्रुव, हम जीत गए। यह जीत अधूरी है वनपुत्र। हमने अभी तक ना तो इनके मकसद का, हमें, हमको अभी तक ना तो इनके मकसद का पता चला और ना ही इनको भेजने वालों का। चटाक! यह भी एक रहस्य है। सैबर टूथ टाइगर और मेहमद जैसे विलुप्त जाति के प्राणी ज़िंदा होकर कहाँ से आ रहे हैं? कौन है इनको ज़िंदा रखने वाला? यह जानकर उनको क्या करना है?
जो कुछ ही देर में मरने वाले हैं, हों। स्नो रोबो अभी ज़िंदा है वनपुत्र, और और अब इसके अंग अलग अलग होकर हम पर हमला कर रहे हैं। अब इससे कैसे निपटे ध्रुव? इससे मैं निपटूँगा। अगर लोहा लोहे को काटता है तो बर्फ़ भी बर्फ़ को काटेगी। बर्फ़ मानव यानी डॉक्टर वर्गीस, एकदम सही समय पर आए आप। लेकिन आप यहाँ तक आए कैसे? राजनगर का मौसम रहस्यमय रूप से बदलते ही मेरा माथा ठनक गया था। बाहर निकलते ही मेहमद के पैरों के निशान दिखे। उनका पीछा करते करते मैं यहाँ चला आया। लेकिन आप तो अपने आप को सामान्य मानव बनाने की कोशिश कर रहे थे। कोशिश की पर सफल नहीं हो पाया ध्रुव। मुझे रोकने में भी तू सफल नहीं हो पाएगा। ओह, तेरी बर्फ़ फिर से जुड़ गई और अब तू मेरा शरीर तोड़ रहा है। तू पाउडर जैसा बर्फ़ कण स्नो का बना है, इसलिए तू बार बार जुड़कर आकार ले रहा है। अगर तेरी बर्फ़ को सिल्ली की तरह पारदर्शी सख्त बना दिया जाए तो तू कोई रूप नहीं ले पाएगा। आह! डॉक्टर वर्गीस के बारे में जानने के लिए पढ़ें डॉक्टर वायरस एवं हत्यारा कौन। ये दोनों ही कॉमिक्स चैनल पर ऑलरेडी वॉइस मोड में उपलब्ध हैं। कृपया super commando ध्रुव की प्लेलिस्ट को चेक करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यही समाप्त करते हैं और मिलते हैं sheetan के दूसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।